वेल्कम बेक फ्रेंड्स तो आज हम जो पजल लेके आएं वो है हमारी मैच सीरीज पजल की पजल नंबर 16 और इस पजल में आप देख सकते हैं हमारे पास एक नंबर सीरीज है जिसमें हमारे पास पांच नंबर से हमें इस इस नंबर को फाइंड आउट करना है और यह स्माइली भी बहुत गुसा हो गया है कि वो यह पजल सॉल ने कर पा रहे है तो चलिए इस स्माइली की मदद करते हैं और इस पजल को सॉल करते हैं तो फ्रेंड्स हमारे पास यह पांच नंबर गिवन है हमें इन 5 नंबर में एक पैटन या कोई लॉजिक फाइंड आउट करना है ताकी हमारा एक नंबर यहां पे उस लॉजिक या पैटन में ifit हो सके और same logic और जो pattern हम find out करेंगे वो हम इस 6 number को find out करने में लगाएंगे तो चलिए first और second number के बीच में एक logic find out करते हैं अगर हम देखेंगे तो हमारा first number है 2 और second number है 3 तो अगर हम कुछ इस तरीके से इसको लिखें 2 into 1 plus 1 is equal to 3 तो हमारा second number automatically आ जाता है तो चलिए check करते हैं second और third number के बीच में कोई logic बैठ रहा है या नहीं बैठ रहा है तो देखते हैं second number हमारा 3 है अगर उसका multiplication करें 2 के साथ और उसमें फिर 2 add करें तो हमारा आ जाता है third number तो I think एक pattern बैठ रहा है जिसमें हमें 1, 2, 3, 4 से multiply करना है और same ही number से हमें उसका addition करना है तो चलिए देखते हैं अपने third और fourth number के लिए तो fourth number के लिए हमारा जो बैठेगा logic वो ये बैठेगा कि जो third number है उसका multiplication होगा 3 के साथ और उसी का addition होगा 3 के साथ तो अगर इसको solve करेंगे तो 8 into 3 हो जाता है 24 24 plus 3 is 27 अभी तक हमने देखा कि हमारा multiplication addition 1 के साथ हुआ था multiplication addition 2 के साथ हुआ था multiplication addition 3 के साथ हुआ है अब जो हमारा next number होगा उसका multiplication addition होगा 4 के साथ तो चलिए देखते हैं कि हमारा 5th number कैसे निकलेगा तो अगर हम 4th number में 4 को multiply करें और 4 को ही add करें तो हमारा number बैठेगा 27 into 4 is 108 108 में अगर plus 4 करेंगे तो हमारा answer आजाएगा 112 और यह हमारा 5th number है आप देख सकते हैं यहां पर तो friends हमारा pattern और जो logic है हमने जो find out किया है वो एकदम correct है पांच numbers तक अब हम इसी pattern और logic को लगाएंगे अपने 6th number को find out करने लिए तो last number जो multiply हुआ था 4 तो हमारा जो अगला number होगा होगा 5 उसी को हमें multiply करना है और उसी को हमें यहां पर add करना है तो चलिए देखते हैं तो आप देख सकते हैं जो हमारा last 5th number आय था उसी में हमने multiply किया 5 को और उसी उस number को हमने आड किया 5 से तो जब इसको solve करेंगे यह हो जाएगा हमारा 560 और 560 में अगर हम 5 आड करेंगे तो इसका answer आजाएगा 565 और हमारा option D हो जाता है यहां पर और आप इस smiley को बोल सकते कि आपका answer आचुका है तो अब आप गुस्सा करना बंद कर सकते हैं और यह puzzle भी हमारा हो जाता है solve Thank you so much guys Thank you for being with us अगर आपको यह puzzle पसंद आता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजे शेर कीजे अपने friends and family group के साथ और हमारे चैनल को जरूर से subscribe कीजे ऐसे ही मज़दार वीडियो के लिए Thank you so much Bye Bye